Everyone, welcome you all in a journey with hotelier show. My name is Pramod और आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ जिसका नाम है resignation. Resignation <clears throat> को लेके काफ़ी बातें आती हैं, स्पेशली जो बंदा resignation दिया रहता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, तो उसका कंटिन्यू एक कंप्लेन रहता है कि जब से मैंने resignation दिया हुआ है तब से मेरे सीनियर्स का जो बिहेवियर है मुझे लेके काफ़ी रूड हो गया है। तो मैं इस टॉपिक पे आज डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैं बता दूं कि आपको ये सोचना है, जो भी, भी बंदा, जो भी स्टाफ, जो भी एम्प्लॉई है अपने resignation पीरियड पे हैं, उसे ये सोचना चाहिए कि पहले जब उसको टास्क जो मिलता था वो कितने प्यार से कंप्लीट करता था, कितने लगन के साथ कंप्लीट करता था और कितने अच्छे से कंप्लीट करता था। लेकिन जब से उसने resignation दिया हुआ है तो क्या वो टास्क को अच्छे से कंप्लीट कर रहा है? क्या उस टास्क को वो उस तरीके से कंप्लीट कर रहा है जैसे वो करता था? अक्सर मैक्सिमम टाइम में नहीं होता है, क्योंकि एम्प्लॉय को लगता है कि अब क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि जो है अब वो resignation पीरियड पे है, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यस, हो सकता है आपको फ़र्क नहीं पड़ता हो, बट उस कंपनी को फ़र्क पड़ता है, सीनियर को फ़र्क पड़ता है जिसने वो आपको टास्क दिया हुआ, उसके दिमाग में अभी भी आपके काम को लेके वही छवि बनी रहती है जैसा कि आप resignation से पहले करते थे। सीनियर आपको टास्क देता है और ये विश्वास करता है कि आप टास्क को उसी लगन के साथ कंप्लीट करेंगे और उसी बिहेवियर के साथ कंप्लीट करेंगे जैसा आप पहले करते थे। बट क्या होता है कि एम्प्लॉयज़ जो होता है वो कंफर्टेबल जोन में आ जाता है और उस टास्क को उस तरीके से कंप्लीट नहीं करता जिस तरीके से उस सीनियर का एक्सपेक्टेशन होता है। हो सकता है कि जो एम्प्लॉय resignation पे है उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट उसके सीनियर को फ़र्क पड़ता है, क्योंकि काम का प्रेशर या उस टास्क का प्रेशर उस सीनियर के ऊपर उतना ही रहता है जैसा कि उसके एम्प्लॉय के resignation के पहले रहता है। जो resignation स्टाफ दे के रखा उसको ये सोचना चाहिए कि लास्ट दिन के लास्ट घंटे तक वो उस ऑर्गेनाइजेशन का एम्प्लॉई है जिस ऑर्गेनाइजेशन वो काम कर रहा है। तो ये सोच के सीनियर जो है टास्क देते हैं और <laughs> जो एम्प्लॉय रहता है उस टास्क को उतनी शिद्दत के साथ नहीं कंप्लीट करता है, या तो अधूरा आधा अधूरा करता है। कभी-कभी मैक्सिमम टाइम में ये देखा गया कि हम जो resignation दे के रखा है वो अपने सीनियर्स को रिवर्स कर देता है, रिप्लाई कर देता है, जवाब देता है और फिर वो टाइमिंग देखने लगता है कि यार अच्छा नौ घंटे हो गए, दस घंटे हो गए, मुझे निकलना चाहिए। खुद से आपकी बिहेवियर का जिम्मेदार आप खुद से हैं, क्योंकि आपको ये सोचना चाहिए कि आप एक अच्छे एम्प्लॉय थे पर्टिकुलर ईयर तक और जब से आपने resignation दिया तब से आपने अपना वो अच्छापन उस resignation पीरियड में खो दिया है, तो ऑटोमेटिक सीनियर्स का बिहेवियर आपके लिए रूड होना वाजिब है, जो मुझे लगता है। कभी-कभी ऐसा नहीं होता, कभी-कभी कोई एम्प्लॉयज़ अच्छा काम करते हैं, रियली बहुत अच्छा काम करते हैं, लास्ट दिन लास्ट मोमेंट तक करते हैं, तो उस एम्प्लॉय से पूछिए क्या उसका बिहेवियर, उनके सीनियर का बिहेवियर क्या उनके, उनके, उनको लेके क्या ख़राब था? नहीं रहता, 99.9% नहीं रहता। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर आप resignation पे हैं तो अपने काम को और अच्छे तरीके से करिए और उस टास्क को और प्यार से कंप्लीट करिए और टास्क को कंप्लीट करिए और बहुत अच्छे से कंप्लीट करिए, ताकि जब भी आप छोड़ के जाए उस ऑर्गेनाइजेशन को, आप वापस आएँ या ना आएँ, लेकिन आपकी अच्छी यादें वहाँ पे हमेशा रहनी चाहिए। ये रही आज की छोटी मगर मोटी बातें। Thank you.